हेलो बच्चों, welcome again to your own YouTube channel xamhut. Dear student, हम 11th क्लास में gravitation चैप्टर स्टडी कर रहे थे और आज उसी का लास्ट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, दैट इज escape speed. इससे पहले हमने क्या कुछ डिस्कस किया है वो मैं ब्रीफ में बता देता हूं। सबसे पहले हमने डिस्कस किया था न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation, उसके बाद हमने केपलर्स लॉ स्टडी किए, acceleration due to gravity and the various vector affecting the acceleration due to gravity. इसके बाद हमने gravitational potential, gravitational potential energy और इसके साथ साथ हमने डिस्कस किया था satellite क्या होते हैं, सैटेलाइट्स के पैरामीटर्स हमने डिस्कस किए थे, हाइट कितनी हाइट पे जाके satellite को हमें लॉन्च करना पड़ेगा, उसकी orbital speed क्या रहेगी, उसकी energy, angular momentum, speed, velocity, ये सब हमने डिस्कस किया था वहां पे। सो वेल, अभी हम जो डिस्कस करने वाले हैं आज का टॉपिक है हमारा escape speed. और ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए टॉपिक पे आते हैं। उससे पहले कि escape speed हम पढ़े, उससे पहले कुछ और इंपॉर्टेंट हम डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक में है हमारे पास में change in potential energy to raise an object from surface of earth to certain height. देखो, किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर मैं अर्थ के surface से उठा करके किसी पर्टिकुलर हाइट पे लेके आऊंगा तो कुछ work done करना पड़ेगा। That work done will be stored as its gravitational potential energy. So well, यहां पे potential energy में चेंज क्या आने वाला है वो डिस्कस करेंगे हम। एक तो work done कह सकते हो आप इसको, और दूसरा क्या कह सकते हो कि change in potential energy क्या होगा। वेल, इसी को समझने के लिए हमने क्या किया, एक अर्थ के surface को हमने कंसीडर कर लिया। लेट्स सपोज ये अर्थ surface है, ठीक है, और इसके ऊपर हमने यहाँ एक ऑब्जेक्ट रख दिया जिसका मास स्मॉल एम है और अर्थ के मास को कैपिटल एम हमने कहा। इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो है आर। सेंटर टू सेंटर हम मेजर करते हैं। Let's suppose this object is raised to a certain height h, where small r is equals to capital R plus h, ठीक है। अब यहां पे इसके पास कुछ potential energy होगी, इसको इनिशियल potential energy हम बोल सकते हैं minus capital G capital M small m upon R। और इस पर्टिकुलर हाइट पे जाने के बाद फाइनल potential energy बन जाएगी minus of capital G capital M small m upon, यहां से यहां तक का डिस्टेंस है हमारे पास में R plus H. So well, जो work done होगा यहाँ पे, जो change in potential energy है और work done होगा surface के ऊपर potential energy आप ये लिख सकते हो या इसके अलावा आप लिख सकते हो M G R, M G R, M G small G, यहां पे हम बात करें। अभी बेसिकली मैंने कहा कि change in potential energy यानी डेल्टा यू, और इसी को मैंने कहा डब्ल्यू यानी work done. इस ऑब्जेक्ट को यहां से यहां तक ले जाने के लिए अपने को जो work done करना पड़ेगा, दैट work done कह दीजिए या फिर उसको हम change in potential energy कह देते हैं, final potential energy minus initial potential energy. So difference क्या आता है, minus of capital G capital M small m upon R plus H बेटा। और यहां पे लिखोगे आप माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, capital G capital M small m upon यहां पे आर। तो ये work done कितना आएगा, अब यहां पे मेरे पास में कुछ टर्म दिख रही है आपको जो कॉमन आ रही है उसको कॉमन लिख लेते हैं, माइनस अंदर टर्म रहेगी one by R minus one by R plus H. LCM लीजिए, very simple, R into R plus H आ गया, सबको करना आता है एलसीएम बेटा। यहां पे हमने लिखा R plus H minus of R, ठीक है, इसमें कुछ कैंसिल हो रहा है, काट दीजिए, आर से आर गया। अब हमारे पास में जो बचा है उसको लिख देते हैं। सबसे पहले तो अपने को एक चीज पता है, small G is equals to capital G capital M upon हमने पढ़ा हुआ है आर स्क्वायर। अर्थ के सरफेस पे ग्रेविटेशनल, अ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी होती है, यहां से मुझे एक चीज पता चला कि कैपिटल जी कैपिटल एम को मैं लिख सकता हूं जी इंटू आर स्क्वायर। तो वेल अब जो हमारा रिलेशन है उसके अंदर हम इसको यूटिलाइज करते हैं। यहां मैंने लिखा g into R square into M और इंटू एच, ये बच गया। यहां पे मेरे पास है R into R plus H. आगे फर्दर आपको दिखाई दे रहा है जो चीज कैंसिल हो रही है, लेट कैंसिल आउट, ठीक है। अभी इस टर्म को हम फाइनली क्या लिख सकते हैं, M G H into R भी है यहां पे, और यहां पे मेरे पास बचा है आर प्लस एच। अब इस आर को उठा के जो डिनोमिनेटर है उसके नीचे ले आते हैं। फाइनली जो work done आ जाता है निकल के, that is equals to change in potential energy M G H upon R one plus H by R, हमारा एग्जैक्ट फॉर्मूला हो जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट लगा दीजिए। क्वेश्चन आता है change in potential energy पूछा, क्वेश्चन क्या बनेगा कि किसी ऑब्जेक्ट को हमने अर्थ सरफेस से उठा करके उसको एक पर्टिकुलर हाइट एच तक लेके गए, जो एच है वो उसने कह दिया कि h is equals to 4 times the radius of earth या फिर n times the radius of earth, इस टाइप का क्वेश्चन बनाता है। ठीक है, ये अगर आपको समझ आ गया तो थोड़ा सा और हम इस पे एक और, अ, केसेस डिस्कस कर लेते हैं ताकि ये फंडे और क्लियर हो जाए। ठीक है, हम्म। यस, देखिए अब अगर इसने पहला केस दिया है, अगर हमें ये कहा जाता है if h by r is negligible small, 1 से बहुत ही कम आता हो, नेग्लेक्ट किया जा सके, तो आपका जो चेंज इन एनर्जी है या work done है उसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं चेंज इन एनर्जी या फिर work done that is equals to M G H. हम जो यूजली पोटेंशियल ये वर्क पावर एनर्जी के अंदर ये फॉर्मूले लगा रहे थे, वहां पे हम ये मान के चल रहे थे कि ऑब्जेक्ट को हमें बहुत ज्यादा हाइट पे ले ही लेके जाना है, तो उस जगह पे हम यही फॉर्मूला यूज कर रहे थे potential energy के लिए। ठीक है, और हम work done against the gravity कर रहे हैं, ग्रेविटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रही है और हम work done against the gravity कर रहे हैं, तो ये पॉजिटिव आएगा। ठीक है, और work done by the gravity is always negative, याद रखना। अब बेटा इसके बाद दूसरा केस मैं लेता हूं, इफ मैंने कहा कि भाई एच तो जो है हमारा एन टाइम्स दी आर है, अब हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं एच को, तो ऐसे में हमारा जो फॉर्मूला बनेगा work done क्या है, a change in energy that will be equals to m g h। H की जगह पे हमने n into r लिखा और 1 प्लस में h यानी n into r upon r। So well हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा हुआ है और इसकी वैल्यू आपको समझ में आ गई होगी क्या आ रहा है, ठीक है। तो मेरे पास आ गया m g r into n upon one plus n, ये डायरेक्ट भी पूछा हुआ है, ठीक है। पी वाई क्यू उठाओगे तो मिल जाएगा, ये समझ आ गया होगा। और अगर किसी ने कहा कि ले भाई एच जो है वो आर के इक्वल है, आर के इक्वल रखोगे तो डेफिनेटली हमारा आंसर क्या आने वाला है, W is equals to M G H, M G H, H की जगह पे हमने क्या लिख दिया R। So well 1 plus यहाँ पे एच बाई आर होगा, ये भी 1 हुआ, तो 1 बाई टू एम जी आर के बराबर work done आपको करना पड़ेगा किसी ऑब्जेक्ट को अर्थ surface से उस पर्टिकुलर हाइट तक जो हाइट अर्थ की रेडियस के बराबर है, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा टॉपिक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, शॉर्ट में मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है velocity required to project an object to certain height h। अभी मान लो अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि कितनी Potential Energy हो जाएगी, work done कितना हो जाएगा, ये हमने सीखा। अब ये चाह रहे हैं कि हमें कितनी वेलोसिटी देनी पड़ेगी अगर मुझे पता है कि भाई मुझे ऑब्जेक्ट को इस पर्टिकुलर हाइट तक थ्रो करना है, तो यहां से प्रोजेक्ट करते हुए मुझे उसको वेलोसिटी कितनी देनी पड़ेगी वो निकालते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपली जो चीज अभी आपने पढ़ रखी है उसी को लॉजिक में लगाएंगे। Law of conservation of mechanical energy का, अ, फंडा हम फॉलो करते हैं, law of conservation of mechanical energy. वही केस हमने फिर डिस्कस किया, ये अर्थ surface है और यहां आप उस ऑब्जेक्ट को लेके गए हो पर्टिकुलर एच हाइट पे, यहां पे रखा था एम और ये भी एम है, और इसकी रेडियस हमने आर कहा, इसके मास को कैपिटल एम कहा। कितनी वेलोसिटी देनी पड़ेगी, अभी प्रेजेंट में ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, ये इसकी फर्स्ट केस है और ये है सेकंड केस। इस सेकंड केस पे आने के बाद, इस जगह पे आने के बाद उसकी कौन सी एनर्जी है उसके पास में, यहां उसके पास कौन सी एनर्जी है, ये हम डिस्कस करते हैं। सो वेल हमें वेलोसिटी निकालनी है तो इसके पास ऑलरेडी यहां पे applying law of conservation of mechanical energy, ये सबको आता होगा बेटा, जिनको नहीं आता अच्छे से पढ़ लीजिए टॉपिक, बहुत जगह काम आता है अपना ये टॉपिक फिजिक्स के अंदर। तो अगर मैंने कहा कि kinetic energy plus potential energy कहां पे, at surface, that must be equals to kinetic energy plus potential energy at height.
Okay, now kinetic energy मुझे कितनी देनी पड़ेगी, मैंने कह दिया हाफ एम वी स्क्वायर देना पड़ेगा। वी उसने पूछा है, वो मन नहीं पता है हमें, वो भी निकाल लेंगे हम। प्लस में Potential Energy, अभी इसके पास Potential Energy कितनी है, माइनस ऑफ, अभी आप लिख सकते हो capital G capital M small M, और आपने लिखा यहाँ पे इसके पास Potential Energy तो ये है, ये हमें पता है। और फाइनली ऑब्जेक्ट जब इस पर्टिकुलर हाइट पे आ जाएगा, वो रेस्ट में आ जाएगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी तो डेफिनेटली जीरो बनने वाली है, तो काइनेटिक एनर्जी हो गई जीरो, लेकिन उसके पास Potential Energy बन जाएगी M G capital M small M upon R plus H. अब इसको आपको सोल्व करना है वी के लिए। इसको मैंने सोल्व किया हाफ एम वी स्क्वायर, ये उधर जाके टर्म पॉजिटिव होएगी, और minus G capital M small M upon R plus H. और ये अभी आपने निकाला भी था वैसे तो, जी एम स्मॉल एम, इसको सोल्व किया one by R plus minus one by R plus H, just अभी आपने इसको सोल्व किया था। हाफ एम वी स्क्वायर, इसको मैंने लिख दिया G into R square into M, और ये एलसीएम आया, यहाँ पे आर प्लस एच बना बेटा, minus R upon R plus H, जो अभी पीछे किया था, आर से आर कैंसिल हुआ, ठीक है। अब मुझे एम से एम भी कैंसिल करना है, दिख रहा है, वेलोसिटी चाहिए है, वी क्या कितना आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो बना है आपके पास में, वी की वैल्यू आ गई मेरे पास, v square is equal to twice of, twice of, एक चीज और आएगी यहाँ पे आर, ठीक है, इस आर को भी कैंसिल करो, ये आर से इसका स्क्वायर हट गया, जो बचा है टू एम जी आर, और यहां बचा हमारे पास H upon R plus H बेटा, ठीक है। अब आर को आप नीचे ले आओ उठा करके, नेक्स्ट स्टेप में आर को नीचे ले आते हैं उठा करके, ये बना मेरे पास v square is equal to twice of M G H, R को इसके नीचे लेके आएंगे तो one plus H by R बन गया, या फिर simply v is equals to square root twice of M G, ठीक है, एम तो हट गया था, एम तो हट गया था भाई, एम तो हट गया था, एम को हटाओ यहां से, एम तो ऑलरेडी कैंसिल हमने कर दिया था, ट्वाइस ऑफ जी आर, ठीक है, यहां से भी हटा देते हैं।
ये आ गया। और यहाँ पे कितना आएगा, ट्वाइस ऑफ जी एच। ये आपने पहले पढ़ा हुआ है, लेकिन इसके टर्म में नीचे कितना आ गया, one plus H by R और आ गया extra, under root two G H. किसी भी ऑब्जेक्ट को under the effect of gravity fall करते हुए हमें प-, पता है कि उसकी वेलोसिटी कहाँ पे क्या होगी, under root two G H होता है। लेकिन वो कब लगाते हैं, जब एच इज नेग्लिजिबल स्मॉल, ठीक है। इसके दो केस हम यहाँ पे भी डिस्कस कर लेते हैं, यानी H by, H by R is very very smaller than one, तो एच बाई आर को आप नेग्लेक्ट करोगे तो v is equals to आ जाएगा under root two G H, ठीक है। जब एच की जो वैल्यू है वो बहुत ही कम हो as compare to the radius of earth. दूसरा केस हमने डिस्कस किया कि h is equals to n times the r हो, तो फिर वेलोसिटी क्या हो जाएगी, that will be equals to under root two G H. H कितना है बेटा अब यहाँ पे n इंटू आर है, और यहाँ पे बनेगा one plus n by n into R by R, R से आर कैंसिल हुआ, तो finally v is equals to square root of two G R into n upon one plus, ये वेलोसिटी हो जाएगी, ठीक है। डायरेक्ट यूज कर सकते हो, ये मैंने सिर्फ आपको ये बताया है कि कैसे मैंने निकाला है, law of conservation of energy का यूज किया और निकाल लो। कहीं तक बोलता है four times the radius of earth, six time, ten time आप लगाइए, वेलोसिटी निकल जाएगी। अब ये जो चीज मैंने निकाली है, इसके बाद ये पूछता है कि अगर मैंने इतनी वेलोसिटी दी तो कितनी हाइट तक जाएगा। सेम लॉजिक है, सेम लॉजिक ये नेक्स्ट टॉपिक में सेम लॉजिक है, ठीक है। यहां से हमें हाइट कैलकुलेट करनी है, तो हाइट कैलकुलेट करने के लिए आप चाहो तो ये सो-, जो फॉर्मूला अभी आया था ये, यानी v is equals to बेटा v is equals to मैं क्या लिखूंगा, root two G H upon one plus H by R. यहां से हमें h कैलकुलेट करना है, कर सकते हो या नहीं? डेफिनेटली कर सकते हो, इतना मैथ आपको आता है। Squaring both side, v square two G H upon one plus H upon R. अब इसके बाद आपने क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, v square plus H by R into v square is equal to two G H, ठीक है। अब इस टर्म को उठा के उधर ले जाओ क्योंकि एच चाहिए हमें, तो ये बना वी स्क्वायर, यहां पे बनेगा मेरे पास एच, आपने कॉमन लिया two G minus V square by R, ये बना लिया। आप चाहो तो एलसीएम भी ले सकते हो, एलसीएम लेंगे तो ये बनेगा H into two G R minus V square upon R, ये आ गया। और फाइनली एच कितना आ जाएगा, calculation v square upon two G R minus वी स्क्वायर और नीचे का आर चला जाएगा ऊपर, तो ये हाइट आ जाएगी। किस हाइट तक जाएगा, अगर आप पर्टिकुलर किसी वेलोसिटी के साथ में किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो करते हो तो वो किस हाइट तक जाएगा। टॉपिक एक दूसरे से रिलेटेड है जो अभी हमने पढ़े। आई होप आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, लेकिन मैंने ये क्यों पढ़ाया, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं इसीलिए। चलो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, यानी Escape speed. Escape speed से मतलब क्या है? सबसे पहले तो, सबसे पहले तो हम समझते हैं कि Escape speed होता ही क्या है। भाई Escape speed का मतलब है कोई भी प्लेनेट हो उसका एक ग्रेविटेशनल फील्ड है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप किसी ऑब्जेक्ट को जब उसके surface से थ्रो करो और वो उस ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए, तो कम से कम आपने कितनी वेलोसिटी दी सो that कि वो ग्रेविटेशनल फील्ड को क्रॉस कर जाए, अपने ही ग्रेविटेशनल फील्ड को क्रॉस कर जाए। That velocity is called escape speed और Escape velocity हम कह सकते हैं। इसके लिए हम क्या कह सकते हैं कि minimum velocity required to eject an object from the gravitational field of the planet. कम से कम एनर्जी जो चाहिए हमें, कम से कम सॉरी कम से कम जो वेलोसिटी हमें चाहिए किसी भी ऑब्जेक्ट को उसके surface से, उसके ग्रेविटेशनल फील्ड से निकालने के लिए, उस वेलोसिटी को हम क्या कहेंगे, Escape speed या फिर Escape velocity. वेल, फंडा तो क्लियर हो गया। अब बात आती है कि जो Escape speed है वो मेनली किस किस फैक्टर पे डिपेंड करती है और किस पे नहीं करती है, ये चीज हम चेक करेंगे। लेकिन एक बात आपके दिमाग में याद रखना कि किसी भी ऑब्जेक्ट को, चाहे वो 5 केजी का है, 10 केजी का है, 100 केजी का है, अगर हम earth surface से उसको ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर प्रोजेक्ट करेंगे तो डेफिनेटली जो उसकी Escape speed होगी do not depend upon the mass of object. Object के मास पे डिपेंड नहीं करेगी। किस पे डिपेंड नहीं करेगी? ऑब्जेक्ट के मास पे। दूसरा, the angle of projection. Doesn't matter कि आपने 60 डिग्री पे थ्रो किया, 45 डिग्री पे, 90 डिग्री पे, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे भी डिपेंड नहीं करेगा। दो चीज पे तो ऑब्जेक्ट जो है उसकी Escape speed डिपेंड नहीं करेगी। किस किस पे? मास कितना है ऑब्जेक्ट का, दूसरा मैंने क्या कहा, angle of projection. So let's find out the escape speed of an object. इसके लिए अगेन मैंने एक यहां पे हमने अर्थ कंसीडर किया और भाई मैंने इसका एक ग्रेविटेशनल फील्ड भी बना लिया, ठीक है। ग्रेविटेशनल फील्ड को मैंने थोड़ा सा अलग बना लिया इस टाइप का, और मैंने यहां से इस ऑब्जेक्ट को थ्रो करना है जो अभी earth surface के सेंटर से आर डिस्टेंस के ऊपर है। अर्थ का मास मैंने कैपिटल एम कहा है और ये ग्रेविटेशनल फील्ड है, जो मैंने ग्रीन सर्किल बनाया ग्रेविटेशनल फील्ड, इसको मुझे यहां तक लेके जाना है, यहां। अब एक चीज मैंने जब आपको satellite के अंदर पढ़ाया था कि जब वो ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाएगा तो कम से कम जो वेलोसिटी, कम से कम जो उसकी एनर्जी होगी जीरो होगी। किसी भी ऑब्जेक्ट की जो मैक्सिमम एनर्जी बन सकती है वो जीरो, उसके बाद आप किस वेलोसिटी से इसको यहां से थ्रो करोगे वो उसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी जब वो हमारे अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए। तो चलो अभी यहां पे इसके पास कौन सी एनर्जी है, अगर आप ध्यान से समझो इसका मास m है तो इसके पास सिर्फ एनर्जी है capital G capital M small m upon R, इतनी एनर्जी है भाई। और ये आप सबको पता भी है, ये हमने ऑलरेडी निकाल रखा है, ठीक है। तो यहां आने के बाद उसके पास एनर्जी कितनी हो जाए, यहां आने के बाद उसके पास एनर्जी हो जाए जीरो, कितनी हो जाए, जीरो हो जाए। तो ये कैसा मुमकिन हो सकता है, यहां पे मुझे कुछ एडिशनल इसको एनर्जी देनी पड़ेगी so that it may escape from the gravitational field of earth. Let's suppose मैंने इसको एनर्जी दे दी half M V square, half M V square. तो बेटा आपको सीधी सी बात है, law of conservation of energy again apply करते हैं, applying law of conservation of mechanical energy, ठीक है, ये हमने अप्लाई किया। तो अभी ऑब्जेक्ट के पास कौन सी कौन सी एनर्जी होगी, एक तो हमने जो काइनेटिक एनर्जी एडिशनल देनी है एनर्जी, यहां पे जो ई मैंने लिखा है एस्केप स्पीड के लिए लिखा है कि वो कम से कम वेलोसिटी जिससे इसको हम उसके ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकाल सकें। इन एडिशन विद जो एनर्जी इसके पास ऑलरेडी है ये है, और फाइनली ये कितनी हो जाए, जीरो हो जाए भाई, जीरो हो जाए, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ, क्योंकि वहां आने के बाद इसके पास ना तो काइनेटिक एनर्जी होगी ना ही Potential Energy. इसको हमने बैलेंस किया, half M V E square which is equals to capital G plus का हो जाएगा capital G capital M small m upon R. Well small m यहाँ पे खत्म हो गया, मैंने जैसे कहा था कि मास पे डिपेंड नहीं करता, जिस ऑब्जेक्ट को हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसके मास पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है, बार बार कह, कह रहा हूं क्योंकि कई बार कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछ लेता वहां अटक जाते हो आप। Escape speed E is equals to आ गया मेरे पास capital G capital M upon R, ये आ गया। वेल, एक और चीज, क्योंकि हमें पता है G into R square is equals to G M होता है, ये ऑलरेडी हमने बहुत अच्छे से सुंदर सुंदर साफ साफ पढ़ रखा है, तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा एक फॉर्मूला और आ गया जी इंटू आर। बेटा ये भी फॉर्मूला हो गया इसका, ठीक है, ये भी फॉर्मूला हो गया। एक और चीज, इन एडिशन मास जो है अर्थ का कितना होता है, four by three pi R cube into density. अगर हम अर्थ के मटेरियल को यूनिफॉर्म हम कंसिडर करके चलें तो वो यहां पे पुट करेंगे, V escape speed is equals to यहां पे g बाई आर मेरे पास और m की वैल्यू मैंने रखी बेटा four by three pi R cube into rho. अब कुछ कैंसिल हो रहा है, काट दो भाई, काट दो। यहां पे क्या बचा है, यहाँ आर स्क्वायर रह जाएगा, ठीक है, यहाँ पे रह गया आर स्क्वायर। अब जो वैल्यू आई है रख दीजिए डायरेक्ट। तो मेरे पास में एस्केप स्पीड का फॉर्मूला एक और आगे निकल के four by three pi g into R square into rho, ये फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं एस्केप स्पीड का, ठीक है। Escape velocity हम जिसको बोलते होते हैं, Escape velocity का ये फॉर्मूला भी बन जाएगा, ठीक है। अब जो एस्केप स्पीड है, अगर बिल्कुल हम किसी ऑब्जेक्ट को ये चाहते हैं कि कम से कम अर्थ surface से किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो करना है, वो ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए, तो कितनी वेलोसिटी हमें देनी पड़ेगी, ये वैल्यू आप रखो। इस वैल्यू को मैं जब कैलकुलेट करूंगा तो एस्केप स्पीड निकल के आएगी अप्रोक्सीमेट 11 किलोमीटर पर सेकेंड। मतलब आप अर्थ surface से किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट करना चाहते हो कि वो ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए, तो आपको कम से कम कितनी वेलोसिटी रखनी पड़ेगी, 11 किलोमीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड के अंदर 11 किलोमीटर ऑब्जेक्ट जो है आपको थ्रो करना पड़ेगा, तभी पॉसिबल हो सकता है कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए। क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि एक 5 केजी का है, उसको अर्थ surface से हमें एस्केप स्पीड देनी है या उसको ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर थ्रो करना है, तो अगर उस 5 केजी ऑब्जेक्ट को थ्रो करने में एस्केप स्पीड उसकी कितनी है, 11 किलोमीटर पर सेकेंड, अगर उसका डबल मास का कोई ऑब्जेक्ट मैंने ले लिया तो उसकी एस्केप स्पीड क्या होगी। तो यहां कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ऑब्जेक्ट के मास पे डिपेंड नहीं करती, उसकी एस्केप स्पीड भी कितनी होगी, 11 kilometre per second. I think you got it. Let's move to the next point. देखिए अब मैंने कहा कि यहां तक तो अपने को पॉइंट क्लियर हो गया, भाई ये एक अर्थ surface से हमने किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो किया, लेकिन अगर उसने कह दिया बंदे ने कि भाई आपका ऑब्जेक्ट तो यहां है, वो ऑलरेडी किसी हाइट पे है, अर्थ surface से एच हाइट के ऊपर है, ये अर्थ का रेडियस, ये मास, यहां पे हमारा ऑब्जेक्ट है, अब इसको ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर लेके जाना है तो कितनी एनर्जी चाहिएगी। तो यहां कंफ्यूज हो जाता है बच्चा। जो मैंने पढ़ाया है वहां तक तो ठीक है, उसको याद भी होता है, वहां तक उसको कोई दिक्कत नहीं। वहां पे आपने देखा कि orbital speed जो थी यहां पे कितनी आ रही है, ये आ रही है, ठीक है। एक मिनट, टू भी आएगा बेटा, टू भी आएगा, यहाँ पे टू भी आएगा, देखो ये टू से मल्टीप्लाई किया टू भी आएगा, ये टू जी आर, ठीक है, इसको भी टू से मल्टीप्लाई करो तो एट बन जाएगा ये, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक है। तो इस तरीके से अब देखो मैंने यहां पे जो समझाना है, यहां पे एस्केप स्पीड जो बनी है टू जी आर, ठीक है, और orbital speed के साथ, satellite की orbital speed के साथ कंपेयर करोगे तो वो कितना आया था, orbital speed आया था हमारा जी एम कैपिटल आर या फिर root of g into R, ये आया था। उससे कितना है, escape speed is equals to root two times the orbital speed.
Root two times the orbital speed. ठीक है, चलो अभी हम जो डिस्कस कर रहे थे उस पे आते हैं। भाई बात क्या है कि ऑब्जेक्ट हमारा ऑलरेडी एच हाइट के ऊपर है, हमें कितनी वेलोसिटी वहां से देनी पड़े सो दैट कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए। तो ज्यादा नहीं सोचना है, वहां पे भी आप क्या अप्लाई करो, कोम अप्लाई करो। ठीक है, conservation of mechanical energy apply कर दो। यहां पे इस हाइट के ऊपर इसके पास कौन सी एनर्जी होगी, एक तो एडिशनल आप दोगे हाफ एम वी स्क्वायर, और प्लस में आपने कहा क्या कि इसके पास एनर्जी है minus G capital M small M और आर प्लस एच, इतनी एनर्जी उसके पास है ऑलरेडी, Potential energy. हमें एडिशनल जो एनर्जी देनी है वो ये। अब यहां से कितनी हो जाए, क्योंकि अपने को पता है कि ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर जाने के बाद ऑब्जेक्ट के पास जीरो एनर्जी बन जाएगी। अब यहां पे तो भाई मेरे को समझ में आ रहा है M G V square is equals to आ जाएगा यहाँ पे G capital M small M upon R plus H, small M get cancel, so V is equals to आ जाएगा मेरे पास square root G M upon R plus H, मतलब ये आ जाएगा, ये आ जाएगा, इतनी वेलोसिटी हमें देनी पड़ेगी। ठीक है, ऐसे हमें कोई क्वेश्चन दे सकता है। एक क्वेश्चन मैं डिस्कस भी कर लेता हूं। ऐसा एक क्वेश्चन जो है पूछा हुआ है कि हम्म ऐसे क्वेश्चन है कि भाई एक टनल जो है बनाई जाती है, ये अर्थ है, ठीक है, इस अर्थ के अंदर डी डेप्थ की टनल हमने बना दी, डी डेप्थ की टनल हमने बना दी, डी की वैल्यू है R by two, D depth की टनल है आर बाई टू जिसकी वैल्यू है। अब किसी ऑब्जेक्ट को, ये ऑब्जेक्ट यहां पे पड़ा है, इस ऑब्जेक्ट को मुझे थ्रो करना है सो दैट कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए। तो वेल, उसने जो पूछा है वो क्या है कि यहां से आपको एस्केप स्पीड कितनी देनी पड़ेगी इसको, यानी उसकी एस्केप स्पीड क्या होगी, तो इसको कैसे कैलकुलेट करें। अब क्वेश्चन यहां पे कंफ्यूज करने वाला हो गया। जब तक अर्थ सरफेस से ऊपर था ऑब्जेक्ट तब तक आप लॉजिक लगा रहे थे, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आप अप्लाई कर रहे थे। यहां क्या करें, क्या यहां पे आपको पता है इसकी एनर्जी ऑलरेडी कितनी है? तो यहां कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो देखो अर्थ के सेंटर पे या अर्थ के अंदर हमने पोटेंशियल कितना स्टडी किया था। अगर पोटेंशियल पता है तो स्मॉल एम इंटू पोटेंशियल ही क्या होता है, उसकी एनर्जी होती है। ठीक है, तो चलो हम इसको अप्लाई करके देखते हैं किस तरीके से करेंगे। Initial kinetic energy यहाँ पे kinetic energy plus potential energy यानी इनिशियल डेप्थ में, और फाइनली जो है वो कितनी हो जाएगी, टोटल एनर्जी जिस जगह पे हम भेजेंगे वो तो जीरो हो जाएगी, वो तो कितनी बन जाएगी, जीरो बन जाएगी, ठीक है। और इसके लिए मैंने क्या किया, यहाँ से एस्केप स्पीड कितनी देनी है वो मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने half M V E square लिख दिया मैंने। हाँ भाई Potential Energy की बात है, यहाँ Potential Energy नहीं पता मुझे। इसके लिए मैंने फॉर्मूला यूज करूँगा W is equals to M into V। अब यहाँ का V मुझे पता चल जाए तो मुझे Potential Energy भी पता चल जाएगी इसकी, ठीक है। और इसको मैंने लिखा भाई इस तरीके से प्लस, यहाँ पे मैंने लिखा M into पोटेंशियल। अब अर्थ के सेंटर में जो पोटेंशियल आया था, किसी को याद है वो कितना आया था? वो आया था G M upon twice of R cube, और इसके अंदर भी हमने एक ब्रैकेट लगा ली यहाँ पे, और ये था थ्री आर क्यूब, ठीक है, एक minute, three R square, three R square minus यहाँ पे जितनी भी डेप्थ ले रहे हो वो, यानी डेप्थ यहाँ पे बोला है आर बाई टू का स्क्वायर, ठीक है, ये आ जाएगी, ठीक है। समझ लो ध्यान से, पोटेंशियल मैंने लिखा है सिर्फ, अभी मैंने पोटेंशियल लिखा है, ये साइन माइनस का होता है, ये थोड़ा ध्यान रखना क्योंकि पोटेंशियल नेगेटिव होता है। किसी को याद नहीं है तो मैं फिर से बता देता हूं। अर्थ के सेंटर में अं-, अंदर हमें कितना पोटेंशियल होता है, minus of G M upon two R cube into three R square minus जो भी डेप्थ ली है उसका स्क्वायर, जो भी डेप्थ ली है उसका स्क्वायर कर लेंगे, इस तरीके से आ जाएगा। तो ये लॉजिक हमने यहाँ पे अप्लाई करना है और आप इसको सोल्व कर सकते हो। इक्वल टू जीरो पुट करोगे, इक्वल टू जीरो पुट करोगे तो ये सारा जो माइनस का साइन है ये उस मोहल्ले में चला जाएगा। यहाँ पे आ गया half M V E square और ये प्लस बनेगा तो मेरे पास आ गया भाई G capital M small M upon twice of R cube, और यहाँ कितना बन रहा है, ये टर्म आ रही है हमारी, एलसीएम से इसको सोल्व करेंगे अलग से, ये तो थ्री आर स्क्वायर बन रहा है minus R square upon four, LCM लेंगे तो मेरे पास में ये आ गई टर्म भाई फोर थ्री जा twelve minus one, eleven R square upon four. Okay, अब ये स्क्वायर है तो ये क्यूब हट गया हमारा, जो बचा है उसमें स्मॉल एम यहां से यहां ये भी कैंसिल हो रहा है, इस टू से ये टू कैंसिल हुआ। Well escape speed is equals to आ गया मेरे पास eleven G M upon four R और इसका स्क्वायर रूट। इस तरीके की कैलकुलेशन आप आराम से कर सकते हो, ये एस्केप स्पीड बनेगी।
सो आई होप आपको सारे लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया जो मैंने पढ़ाया। तो ये था हमारा Gravitation चैप्टर। चैप्टर पूरा होना मतलब सब कुछ खत्म नहीं हो गया है, अभी प्रैक्टिस आपकी बाकी है। तो उम्मीद करता हूं आप हमारे साथ बने रहेंगे और प्रैक्टिस करोगे, पीवाईक्यू लगाओगे। जिनको डाउट आते हैं किसी स्पेशल टॉपिक में तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you, have a nice day. बने रहने के लिए हमारे साथ जी जान लगा दो अपने करियर को पाने के लिए। जय हिंद।